अच्छा ये हम क्वेश्चन कर रहे हैं जून टू थाउजेंड फिफ्टीन का पेपर सिक्सटी क्वेश्चन टू ठीक है? तो हम यहाँ पे देखो क्या है एक हमारे पास one twenty people article read कर रहे हैं न्यूज़पेपर का।
हाँ।
Time to the nearest second और यहाँ थोड़ा खास बात है नियरेस्ट सेकंड यहाँ कोई point one point two point four नहीं दिया हुआ ठीक है?
हम्म।
तो if we about to make the class boundaries then will subtract directly ठीक है?
हम्म।
वो हम कुछ डिवाइड बाई टू वगैरह वाला काम नहीं करेंगे। सही है? ये टाइम है एक सौ पच्चीस सेकंड कितने चार लोगों ने लिए हैं। इसी तरह थर्टी सिक्स से फोर्टी फाइव थर्टी एट बंदों ने लिए हैं।
हम्म।
इतना टाइम थर्टी एट ने लिया है। और नब्बे सेकंड तक का टाइम बीस बंदों ने लिया है।
सही।
इस डाटा रीडिंग टाइम का इन टाइम का हमें मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है।
हम्म।
ठीक है? फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, हमें फार्मूला पता है क्या है? Mean summation of X F divide summation F और X square into F summation F और मीन का स्क्वायर तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए? एक्स एफ़ चाहिए ना मीन के लिए एक्स और एफ़ तो एक्स चाहिए होगा X is the mid point तो वन प्लस ट्वेंटी फाइव कितना होगा?
हम्म।
Twenty six upon two is thirteen thirty five plus twenty six कितना होगा? पचास और ग्यारह।
हम्म।
Sixty one sixty one upon two is ये सिक्सटी वन अपॉन टू कितना आएगा? थर्टी पॉइंट फाइव इसी तरह कितना आएगा?
Thirteen point five.
नाइन्टी और one forty one forty six one forty six divide by two is इस क्लास का मिड पॉइंट कितना आएगा? सेवेंटी थ्री ठीक है?
हम्म।
अब देखो, ये तो एक्स आ गए। एक्स एफ़ भी चाहिए तो एक्स एफ़ के साथ हमें तैयार रहना है। ये फ्रीक्वेंसी है ना?
हम्म।
एक्स और एफ़ निकालो थर्टीन इंटू फोर कितना आएगा? Fifty To fifty two अच्छा thirteen point five multiply twenty four
Fifty two. Three twenty four.
कितना?
Three twenty four.
थ्री ट्वेंटी फोर अच्छा forty point five multiply by thirty eight
Forty point five multiply by thirty eight. One five three nine.
one five three nine four fifty point five multiply by thirty four
Four fifty point five.
fifty point five only fifty point five multiply by thirty four
One seven one seven.
one seven
One seven.
इसी तरह seventy three multiply by twenty
One four sixty.
one four sixty ऐसा ही है?
Hmm.
अच्छा आप क्या करेंगे? इसको पूरा का समेशन एक्स एफ़ ऊपर चाहिए ना?
Hmm.
तो यहाँ इसका सम ले लो। समेशन एक्स एफ़ बताओ कितना आ रहा है? Fifty two plus three twenty four fifty two plus three twenty four plus one five three nine plus seventeen seventeen plus one four six zero
Five zero nine two.
five zero five zero nine two ठीक है, ये न्यूमरेटर आ गया।
Nine two. Hmm.
फ्रीक्वेंसी का सम कितना है? वन ट्वेंटी होगा ऑफकोर्स वन ट्वेंटी पीपल दिया हुआ है।
Hmm.
तो समेशन एफ़ कितना है? वन ट्वेंटी इनको दोनों को डिवाइड कर दो तो ये क्या आएगा? मीन कितना आएगा?
Divide by one twenty.
मीन आ गया forty two point four three.
Five zero nine two divide by
One twenty.
कितना?
One twenty. Forty two point four three.
Point four three सही आ गया।
हाँ।
अब इसी तरह क्या करेंगे? एक और हमें चाहिए होगा तो वो आप होमवर्क करोगे वो किस तरह होगा देखो। X square into F S का सम करना पड़ेगा।
सही है।
तो पहले तो एक्स स्क्वायर बनाएँगे।
हम्म।
पहले एक और कॉलम बनाएँगे एक्स स्क्वायर का, फिर एक्स स्क्वायर और एफ़ का तीसरा कॉलम बनाएँगे। ठीक है? एक्स स्क्वायर में ये सबकी स्क्वायर होंगी।
हम्म।
वो मल्टीप्लाई होंगी इस फ्रीक्वेंसी से।
सही है।
ठीक है? फिर वो हम एक्स उसका सम यहाँ डालेंगे। फ्रीक्वेंसी का सम पता है हमें।
हम्म।
वन ट्वेंटी और मीन जो हमारे पास आया पार्ट वन में forty two point four three यहाँ डाल देंगे। तो हमारा डेविएशन आ जाएगा। बहुत ईजी सवाल था टू थाउज़ेंड फिफ्टीन का। सही है? इसी तरह हमारे पास ये जून टू थाउज़ेंड टेन का सवाल दिया हुआ है।
हम्म।
जून टू थाउज़ेंड टेन में हमारे पास क्या है कि एटी टू चिल्ड्रन दिए हुए ठीक है?
हम्म।
और summation x minus thirty minus two eighty seven है।
हम्म।
यानी कि जब हमने सब चिल्ड्रंस की हाइट ली, उन सब हाइट्स को कोडेड डेटा है ना?
हाँ।
तो कोडेड डेटा हमने क्या किया कि उन सब की हाइट्स को माइनस वन थर्टी कर करके उसके बाद जो रिज़ल्ट आए सबके अलग अलग यानी एटी टू हाइट्स अलग अलग आएँगी वन थर्टी माइनस करने के बाद, उन सबको प्लस कर लिया तो ये रिज़ल्ट आ गया माइनस टू एट सेवन तो कोडेड के बाद deviation x six point nine है, ठीक है?
हाँ। सही है। हम्म। ठीक है।
तो मीन हाइट निकालनी है। तो हमें पता है कि क्या फॉर्मूला होता है? मीन कितना होता है? Summation x minus one thirty summation x upon n होता है ना?
हम्म।
कोडेड है तो ज़ाहिर बात है एक्स नहीं सिंपल एक्स नहीं होगा ना? वन थर्टी के साथ होगा। एन अब देखो क्या है, जब हमने वन थर्टी माइनस किया था तो हम क्या करेंगे? प्लस भी करेंगे। सही है? तो यहाँ क्या है समेशन एक्स वन थर्टी की वैल्यू क्या है? माइनस टू एटी सेवन ऊपर डाला।
हम्म।
टोटल बन चिल्ड्रन है eighty two eighty two denominator में आएगा।
हम्म।
वन थर्टी प्लस कर देंगे।
ठीक है।
तो ज़रा मुझे आंसर बताओ कितना आ रहा है। ये हो जाएगा माइनस टू एटी सेवन और divide by eighty two plus one thirty. What is the mean?
Plus one thirty. One twenty six point five.
One twenty six point five. सही है? अच्छा फिर वो इसी तरह कह रहे हैं कि हमारे पास जगह यहाँ पे। अच्छा अब देखो क्या कह रहे हैं। हाँ अब वो हमारे पास ये कह रहे हैं कि ये होल स्क्वायर निकालो, अगर डेविएशन दिया हुआ है।
हम्म।
ठीक है? तो असल में हमें ये निकालना ना, डेविएशन फॉर्मूला क्या है? डेविएशन में रूट आता है, वेरिएंस में रूट नहीं आता, ये याद रखना है।
सही है।
तो ये स्क्वायर समेशन का square upon n minus whole square.
Whole square.
ठीक है?
हम्म।
तो अब देखो डेविएशन कितना दिया हुआ है, यहाँ पे वैल्यू प्लेस करते जाओ बस। डेविएशन कितना है? सिक्स पॉइंट नाइन ज़ाहिर बात है मुझे ये निकालना तो रूट हटा दूँगा। रूट यहाँ हटाऊँगा तो स्क्वायर आएगा डेविएशन पे।
हम्म।
डेविएशन पे स्क्वायर आ गया। इक्वल टू ये मुझे चाहिए। एक्स माइनस वन थर्टी का स्क्वायर और ये कितना है? एन एन कितना है? N is eighty two eighty two और माइनस ये जो पुराना मीन निकाला था कितना था? वो मीन का स्क्वायर मीन था सिर्फ़ ये मीन वन थर्टी से पहले। ये डेविएशन कौन सा है? ये वन थर्टी के बाद वाला डेविएशन है।
हाँ।
लेकिन हमने जो मीन निकाला था वो direct one twenty six point five बाद वाला निकाला था। तो one twenty five six point five में से बल्कि ये करो, ये वाला करो minus two eighty seven upon eighty two कितना आ रहा है? Minus two eight seven divide by eighty two
Minus three point five.
minus three point उसका होल स्क्वायर करना है ना? ठीक है तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर कर दिया। सही है?
हम्म।
अब क्या करो कि मिक्स हो जाएगा थोड़ा तो यहाँ क्या हो जाएगा? Summation x minus one thirty का होल स्क्वायर कैसे आएगा? Equal to eighty two multiply हो जाएगा किससे? इन दोनों के सम से।
हम्म।
सिक्स पॉइंट नाइन आ रहा है ना? सिक्स पॉइंट नाइन आ रहा है। तो सिक्स पॉइंट नाइन का होल स्क्वायर माइनस ये तो माइनस वाला और प्लस हो जाएगा। तो ये थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर ये करके बताओ। इन दोनों को पहले स्क्वायर करके सम करो एटी टू से मल्टीप्लाई कर दो। सिक्स पॉइंट नाइन का होल स्क्वायर थ्री पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर
फाइव ना? थ्री पॉइंट फाइव।
three point five का स्क्वायर प्लस सिक्स पॉइंट नाइन का स्क्वायर multiply eighty two
ठीक है। हाँ plus multiply by eighty two. Four nine zero eight point five two.
four nine zero
Eight point five two.
ठीक है तो ये हमारे पास एक्स माइनस थर्टी और स्क्वायर की वैल्यू आ गई।
सही।
सही है?